हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आशीष और आज हमारे साथ हैं dinner date with stars में एक बेहद ही खास, एक बेहद ही अजीज दोस्त मेरे, जिनको आपने बिग बॉस में देखा है, फिल्मों में देखा है और तहलका मचाते हुए देखा है, और इस बार हमारे साथ डिनर डेट में भी वो तहलका मचाएंगे। मैं बात कर रहा हूं शुक्ला जी, बिग बॉस वाले, कौन?
santosh shukla, एक ही नाम और दूसरा नाम है सिद्धार्थ शुक्ला। मेरी जान, बहुत खुशी हो रही है मुझे आज कि tellymasala पे डिनर डेट विद स्टार में the one and only rocking Shukla ji आपके साथ हैं। तो आशीष मेरे दोस्त, मैं आपको बता देना चाहता हूं, हम लोग जिस जगह पे खड़े हैं इस जगह पे आपको लजीज पकवान खाने को मिलेंगे, क्योंकि सास भी कभी बहू थी नहीं, क्योंकि इस जगह से मेरे बहुत अजीज जुड़े हुए हैं, मेरे शहर के, अपने लखनऊ के, मेरे कोई एक ऐसे शख्स हैं जो मेरे परिवार हैं, उनका है ये जगह, उनकी है ये प्लेस, उनका है ये रेस्टोरेंट जिसका नाम है हाँ मेरी जान सदके जावा, नजर उतार लूंगा तुम्हारी।
the colonial palette. और और मुंबई के अल्ट्रा पॉश इलाके fort में है ये, और देख सकते हैं आप।
Yes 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 yes. बहुत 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 खूबसूरत एरिया है, बहुत खूबसूरत जगह है। पास में ही जूही चावला का भी रेस्टोरेंट है और वो भी अच्छा चल रहा है और हमारा भी बहुत अच्छा चल रहा है। तो हम तो चाहते हैं सबका अच्छा चले। और अब हम लोग चलते हैं ऊपर।
आइए भाई।
Cameraman please follow us.
भाई बहुत ही खूबसूरत माहौल है santosh shukla भाई, क्या मजा आ गया मतलब।
भाई सबको साढ़े तीन, आपको ढाई। तो मेरी जान, आप बैठेंगे कहाँ? वहां पर आप बैठेंगे, यहाँ पर आप बैठेंगे, वहां या यहाँ? क्यों? क्योंकि सास भी कहीं बहू थी नहीं, क्योंकि आज पब्लिक का एंट्री बंद है।
हम्म
Why? Ask me why.
Why? क्योंकि मैं जानता हूं ना dinner।
Because this is dinner date with star the rocking Shukla. तो आइए चलते हैं, हम लोग वहां बैठते हैं पलकों की छांव में, हम और आप। Wow, hello. So he is my brother, he is my brother Ram, and
How are you, Santosh bhai?
hi,
How are you?
he is owner of this place और बहुत ही खूबसूरत रेस्टोरेंट चला रहा है। He is from Lucknow.
Yes,
क्या बात है।
Shukla.
जितने भी कमाल के शुक, जितने भी कमाल के शुक्ला हैं वो सब लखनऊ से ही हैं।
तो लखनऊ के नवाब आए हैं,
Am I right?
Har Har Mahadev.
और ये बड़े भाई हैं, सब कुछ इनका है। <laughs>
अरे यार, love you love you.
तो लखनऊ के नवाब आए हैं, इनके लिए क्या खिलाने वाले हैं, क्या करने वाले हैं?
बहुत सारी चीज़ें हैं और मैं आपको थोड़ी देर में, ये शुरुआत है, मैं आपको अपने इंट्रोड्यूस करता हूँ अपने एक दर्शन हमारे मैनेजर से रेस्टोरेंट के।
अभी तो शुरुआत है। हाँ हाँ, wow, lovely lovely
He will tell you everything. Okay?
चलिए आइए।
lovely, love you Ram.
Santosh भाई, बिग बॉस के आते ही ना आपकी अलग ही धमक सुनाई देती है, मतलब छाए हुए हो। अभी दबंग थ्री आई, अब बिग बॉस, मतलब हर तरफ आपके रिव्यूज, व्यूज, ओपिनियंस छाए हुए हैं, क्या कहना चाहेंगे?
अच्छा नहीं, इसके बारे में तो जो मैं कहना चाहता हूँ, मेरे ख्याल से वो आपके चैनल के माध्यम से मैं हमेशा कह देता हूँ अपनी बात को और बिल्कुल चूकता नहीं हूँ और बहुत ही बेबाक और बिंदास अंदाज में बात करता हूँ।
क्योंकि डर तो सिर्फ ऊपर वाले से लगता है और बाकी किसी से लगता नहीं है, और ये शुक्लाओं की खासियत है। तो एक शुक्ला तो यहाँ ये बोल चुका है, दूसरा शुक्ला जो है वो बिग बॉस के घर के अंदर दहाड़ रहा है, और जब वो दहाड़ता है तो बाकी लोगों की पतलूनें गीली हो जाती हैं, वो नज़र आ रहा है दोस्त।
और मतलब लोगों को ये लग रहा है क्योंकि आप खुलकर इतना समर्थन दे रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं सिद्धार्थ शुक्ला को, तो उनको लगता है कि क्या दोनों के बीच में रिलेशन क्या है, क्या रिलेशन?
सिद्धार्थ शुक्ला से मैं कभी ज़िंदगी में नहीं मिला, ना हमारा आमना सामना हुआ है और हमने कभी काम नहीं किया साथ में, कुछ नहीं। मैं उनको बिल्कुल नहीं जानता हूँ, ना वो मेरे दोस्त हैं। मैं उनको उनके गेम से जाना, जो उन्होंने बिग बॉस सीज़न टेढ़ा यानी कि तेरह में गेम खेलना शुरू किया है, वो उसकी सच्चाई जो थी उसको मैंने सपोर्ट किया, उसको पहचानना शुरू किया। और मुझे कहा नहीं यार, ये शुक्ला को अगर इस शुक्ला ने सपोर्ट नहीं किया तो इसका मतलब यह गद्दारी हो जाएगी शुक्लाओं के साथ। तो वो एक अंदर से आवाज़ आई, और यकीन मानना मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ, वो एक अंदर से आवाज़ आई कि मुझे सपोर्ट करना चाहिए इस इंसान को, क्योंकि ये कहीं ना कहीं सच्चा लग रहा है, टारगेट लग रहा है, हर आदमी इसको घेर रहा है, इसको पोक कर रहा है ताकि ये कुछ बोले और फिर वो आदमी थोड़ा दिख जाए।
टारगेट की बात आई संतोष भाई, ऐसा हो रहा है कि आप जो स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस दे रहे हो ना अपने, तो ऐसा नहीं हो रहा है कि कई लोग आपको निशाने पे ले रहे हैं, आपको आते भी होंगे फीडबैक, लिखते भी होंगे, क्योंकि वायरल हो रहे हैं वीडियोस tellymasala पे जितने भी हमने आपके इंटरव्यूज़ किए वो इतना लोग पसंद कर रहे हैं, लेकिन उसके नीचे कमेंट्स भी करते हैं कई लोग। तो फिर आप ये इन टारगेट से या ट्रोल से डरते हैं?
मेरी जान, मैंने ये आपका जो शो है शुरू होने से पहले ही कह दिया कि santosh shukla सिर्फ ऊपर वाले से डरता है। डरता नहीं हूँ मैं किसी से, बिल्कुल नहीं डरता हूँ। और क्यों डरना किसी से यार, आप हैं मतलब सीधे बैठे हैं, चुप बैठे हैं तो सुदामा मत समझना, अगर ज़रा सी भी सटक गई तो परशुराम बनने में वक्त नहीं लगेगा santosh shukla को। ये लोगों को समझ जाना चाहिए। तो मैं ये अभी मुझे बहुत I am receiving lot of flaks from someone's blind followers, जिनको ये लगता है कि कोई सही है, लेकिन क्योंकि ये डेमोक्रेटिक कंट्री है इंडिया, यहाँ अपनी आवाज़ अपनी उठाने का हक है, अपनी बात कहने का हक है, तो मैं खुलेआम चौड़े में बोल रहा हूँ अपनी बात कि सिर्फ एक ही आदमी नज़र आता है पूरे शो में, वो है सिद्धार्थ शुक्ला, और मैं उसको खुल के सपोर्ट कर रहा हूँ। दूसरी चीज़ आशीष, क्योंकि तुम मुझे जानते हो बहुत सालों से और तुम्हें ये इस बात का अंदाज़ा भी है कि मैं आ, किसी पब्लिसिटी के लिए नहीं कर रहा हूँ ये, मैं किसी अपने my Twitter is already suspended क्योंकि मैंने काफ़ी ऐसे ही गद्दावर बातें लिख दी थी। My team is working for that and it will come back very soon. But मैं अपने कोई फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए नहीं कर रहा हूँ और मैं कोई भी लाइमलाइट में आने के लिए नहीं कर रहा हूँ। ये सच्चे दिल से santosh shukla ने सिद्धार्थ शुक्ला को सपोर्ट किया है, पहली चीज़ है। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आज तुमको और, क्योंकि बातों से बात निकलती है, बातों से बात निकलती है, तो शो में मैंने देखा किसी एक इंसान को सिद्धार्थ शुक्ला के बाप को उल्टा सीधा बोलते हुए मैंने, हाँ आसिम की बात, मैं हालांकि अब उनके बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि मैं काफ़ी कुछ बोल चुका हूँ और ओपिनियन एक बार दी जाती है, बार बार नहीं।
आसिम की बात करें।
मेरी ओपिनियन बदलेगी नहीं जब तक कोई इंसान नहीं बदलेगा। हाँ, शुरुआत में मैंने उसको पसंद किया, मैं थोड़ा बहुत जानता भी हूँ और मैंने मैंने देखा नहीं यार ये लड़का तो अच्छा है, सिद्धार्थ को पकड़ के चल रहा है, बड़ा भाई मान के चल रहा है। बट लेटर ऑन जब मैंने देखा कि वो पीठ में छुरा फोंक दिया उसके और तुम उसके ही अगेंस्ट खड़े हो गए जस्ट क्योंकि तुमने देखा कि ये सिद्धार्थ शुक्ला जो आ रहा है इसकी तारीफ कर रहा है, सिद्धार्थ शुक्ला जीतेगा, सिद्धार्थ शुक्ला जो है वो इस शो की रीढ़ की हड्डी बन चुका है, तो वो हड्डी को तोड़ने की कोशिश करी, वो कहीं ना कहीं गद्दारी दिखाती है। तो वो उस चीज़ से मुझे नफरत है, परहेज़ है। मुझे मुझे जो बोलना था उस पर बोल चुका हूँ, उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहता हूँ, पहली चीज़। तो भैया ये इंपॉर्टेंट बात क्या है कि उसने सिद्धार्थ शुक्ला के फादर के बारे में बोला जो अब इस दुनिया में नहीं है। I can relate to that. मैं वो फीलिंग का वो मुझे एहसास है, मैं फील कर सकता हूँ क्योंकि I think it's been three years I lost my dear dad Mohan Shukla ji, जो अब इस दुनिया में नहीं है। सो, मुझे पता है कि जब जो इंसान दुनिया में नहीं है उसके बारे में जब आपको कुछ उल्टा सीधा कोई बोलता है ना, तो कितना खून खौलता है और कितना गुस्सा आता है और उस वक्त क्या लगता है आपको कि मैं इस इंसान का क्या कर दूं। तो मैं वो फील कर पाया कि सिद्धार्थ शुक्ला के अंदर उस वक्त क्या रोष पैदा हुआ होगा और क्या जोश पैदा हुआ होगा और किस किस्म का गुस्सा आया होगा उसको।
लेकिन संतोष भाई, आसिम के जो फॉलोअर्स हैं वो ये बोलते हैं कि सिद्धार्थ भी कई बार मतलब पर्सनल हो जाते हैं, गुस्सा करते हैं, तो एक बार अगर आसिम ने कर दिया तो गलत क्या है?
नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं है। मेरे ख्याल से कौन फॉलोअर्स हैं मैं तो नहीं जानता हूँ, और मैं मैंने बोला ना मैं आसिम को जानता भी थोड़ा बहुत हूँ उससे पहले, बट हिंदुस्तान की जनता और आवाम नहीं जानती होगी उनको। उनको तो ये प्लेटफॉर्म मिला है, उसको बहुत कड़क तरीके से उनको इस्तेमाल करना चाहिए इसका, ताकि वो बाहर आकर के रॉक करे, कुछ अच्छा काम करे। मेरी बेस्ट विशेज़ है उनके साथ। लेकिन इस तरीके की हरकतें, ओछी और घटिया हरकतें करोगे तुम, अपने सीनियर्स की इज्जत नहीं करोगे। मेरी छोड़ दो, मेरी जान मेरी छोड़ दो। सलमान खान साहब ने क्या बोल दिया शनिवार को, उन्होंने बोल दिया ना that you are looking bloody irritating, you are looking like a nack, मतलब तुम्हारी वजह से मैंने शो देखना बंद कर दिया है। वो इतना ज़्यादा इरिटेटिंग लगने लगे हो कि वो शो देखना बंद कर दिया है, ये उन्होंने आसिम को बोला। तो मैं तो क्या हूँ भाई।
नहीं, और रश्मि और आसिम को देखा भी गया कि वो बातचीत कर रहे हैं और यहाँ तक कह दिया कि बिग बॉस की जो मेकर्स हैं बायस्ड हैं, इवन सलमान खान पे भी कई बार उंगलियां उठी कि सिद्धार्थ को फेवर किया जा रहा है।
हम्म
आ, जो क्रिएटिव हेड हैं बिग बॉस के, उसको लेकर भी ये आ, आ, बातें उठ रही हैं कि क्या ये शो जो है वो सिद्धार्थ शुक्ला के बायस्ड है, उसको लेकर बायस्ड?
हम्म नहीं नहीं नहीं, it's all rubbish यार, it's all rubbish. और ये सब ख़रीदे हुए फेक फॉलोअर्स होते हैं आपके, और जिनके ना आँख होते हैं, ना नाक होते हैं, ना कान होते हैं, और ये सब बकवास बातों के लिए ही ट्रेंडिंग कराई जाती है फेक। ये मैं सब समझता हूँ और मैं बहुत ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट नहीं लेना चाहता हूँ। मुझे लगता नहीं कि ये, ये ऐसी कोई बहुत ही इम्पोर्टेंट और बड़ी महत्वपूर्ण बात है, because her season में सलमान खान साहब को घसीटा जाता है कि वो बायस हो रहे हैं और वो किसी एक कंटेस्टेंट का साथ दे रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है यार। उनका क्या लेना देना ये जो जितने भी कंटेस्टेंट हैं उनको क्या लेना देना है इन लोगों से यार। ये such a big super, such a huge mega superstar Salman Khan को क्या लेना देना है इन लोगों से। वो तो होस्ट कर रहे हैं आपके बेटरमेंट के लिए, आपको हिंट दे के जाते हैं हर जुम्मे की रात, शनिवार की रात, शनिवार के वार में आपको वो समझा के जाते हैं बार बार कि भैया ये मत करना, तुम दिख नहीं रहे हो, मतलब अब कुछ ऐसा करो कि दिखो, बट ऐसा मत करो। दो तरीके होते हैं, उन्होंने बोला दिखने के, एक अच्छा और एक बुरा भी हो सकता है ना। तो बुरे तरीके को क्यों अपना रहे हो यार? इतना बड़ा प्लेटफॉर्म मिला है, अगर कोई टैलेंट है अंदर तो वो दिखाओ ना, गाने गाओ, कॉमेडी करो, अपनी परफॉर्मेंसेस दिखाओ, अपनी लाइफ की जर्नी के बारे में शेयर करो, अपने जो तुम्हारे नए फैंस बन रहे हैं उनको मोटिवेट करने के लिए कुछ करो, ऐसी बातें करो। बट ये सब बातें मत करो यार कि किसी के बाप पे जा रहे हो जो इस दुनिया में नहीं है, वो गलत है। इनफैक्ट आशीष, मेरे दिमाग में एक और एक ख्याल आया था और अच्छा हुआ अभी ये सब बात पूछी आपने, तो I am really looking forward to meet Siddharth's mother also. हाँ हाँ, because uh, मुझे पता है मेरी माँ अकेली हैं और मतलब माशाल्लाह भाई हैं, उनकी वाइफ हैं, उनके बच्चे हैं, सब कुछ हैं, वो लखनऊ में रहते हैं आजकल तो। uh, मम्मी यहीं आई हुई हैं, बट मैं फिर भी मतलब मैं फील कर सकता हूँ वो इमोशन, वो दर्द। तो मैं मुझे मौका मिला uh, तो मैं ज़रूर जा कर के उनसे मिलूँगा एक बार, सिद्धार्थ शुक्ला की माँ से, और उनको ये एश्योरेंस दिलाऊँगा। I am sure कि उनके आसपास बहुत सारे काबिल और बहुत सारे समझदार और अच्छे लोग होंगे, बट उनमें से एक गिनती अपनी भी करवा दूंगा कि santosh shukla भी आपका बेटा है और मैं हूँ। कभी भी कहीं भी आधी रात को आपको कोई भी ज़रूरत लगती है और आपका एक बेटा अंदर है शो में तो दूसरा बेटा बाहर है, तो मुझसे कुछ भी अगर आपको लगे कि मैं किसी भी काम आ सकता हूँ तो हक से अपना बच्चा समझ के मुझे याद कर लीजिएगा।
क्या बात है, मतलब बिग बॉस और आ, सलमान भाई, क्योंकि आपका काफ़ी जुड़ाव जो है, जो बॉन्डिंग है, फैमिली है आप एक तरीके से बोलते हैं, उस पर बात होती रहेगी, लेकिन अभी कुछ ऑर्डर करते हैं आपके लिए।
फैमिली, परिवार, परिवार हंड्रेड परसेंट। तो मैं बोलना चाहूँगा हमारे जो मैनेजर हैं वो अभी आएंगे और वो आपको बताएंगे और आपसे पूछेंगे भी आपको क्या खाना है। आ जाओ भाई, आप बैठ जाओ प्लीज, बैठ करके इनको बताइए क्या क्या खास है।
जी आइए आइए। स्पेशलिटी क्या है और संतोष जी आए हैं, क्या खास तैयारी की है आपने?
santosh shukla जी तो हमेशा यहाँ पे रेगुलर गेस्ट है हमारे, और जब भी वो आते हैं हमको पता चल जाता है, इन मतलब एडवांस में बता फ़ोन करके पता चल जाता है।
क्या बात है,
तो उनके लिए हम स्पेशल जो जो हमारे शेफ़ है स्पेशल कुछ बनाते हैं उनके लिए मेन्यू से हटके, जो सिग्नेचर डिशेस ऑलरेडी है, मतलब इतनी बार आ चुके हैं यहाँ पे कि इन्होंने सब टेस्ट हो चुका है, सब सब चीज़
हम्म हम्म
सब टेस्ट हो चुका है।
टेस्ट कर लिया है।
<laughs>
तो उसके ऊपर अभी सिग्नेचर डिशेस जो और नई आने वाली है वो उनको टेस्टिंग कराते हैं हम।
यस, वाओ, लवली,
जी, तो क्या खास आप भी?
तो अभी हमारे यहाँ पे तो ख़ास है मल्टीग्रेन हलीम है, काफ़ी अच्छी मटन गलौटी कबाब है।
हम्म
बहुत ultimate.
Hmm
Haleem is very good and mutton galouti kebab जो उन्होंने बताया ना, वो आपको लखनऊ की याद दिला देगा, और जो हलीम है वो आपको हैदराबाद की याद दिला देगा। सही बोला?
और सलमान भाई को भी हलीम बहुत पसंद है सुना है।
सलमान भाई के लिए पैक होके यहाँ से जाएगा इंशाल्लाह। क्या बात कर रहे हैं आप? यस यस,
तो आप फिर मंगवाइए।
ठीक है, मैं बस भाई एक एक करके भाई इनको, तब तक हमारी बातचीत चलती रहेगी और आप एक एक करके चीज़ें लाते रहो और इस टेबल को भर दो, क्योंकि ये है dinner date with star only on Telly Masala with the one and only rocking Santosh Shukla.
हम्म Santosh Shukla.
Alright,
तो भाई खाना भी आ गया है, दिख रहा है सामने, बड़ा ही लजीज सा पकवान कुछ आया है।
हाँ वो देखिए अब शुरुआत हुई है, ये अभी अभी शुरुआत हुई है, अभी आगे आगे तो बहुत चीजें आएंगी। कार्बन चिकन, समझे आप? तो कार्बन चिकन से शुरुआत हुई है आपके लिए आशीष जी, और अब ये सब आता जाएगा और आज हिंदुस्तान को पता चलेगा कि आप कितना खाते हैं। <laughs> क्या बात है, सारी पोलें खुलेंगी आज, समझ रहे हो तुम लोग। Dinner date with star the one and rocking Santosh Shukla.
तो पहले सो भाई बिग बॉस तेरह की बात कर रहे हैं, सलमान भाई की बात कर रहे हैं, जिनके साथ आपकी स्पेशल बॉन्डिंग है। मतलब बिग बॉस में आप रहे और उसके बाद फिल्म में काम किया साथ में, और अब दबंग थ्री में भी काम किया।
जी जी जी,
आ, लेकिन एक सवाल ये उठा, हिमांशी खुराना करके एक कंटेस्टेंट थी, एक्स कंटेस्टेंट, उन्होंने हिमांशी
कौन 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 हिमांशी खुराना
इस सीजन में थी।
थी इस सीजन में?
अच्छा, ये सरकार
नजर नहीं आई कहीं? क्या वो मिस्टर इंडिया वाली घड़ी पहन के तो नहीं थी अंदर? नजर नहीं आई कहीं शो में वो?
अच्छा अच्छा,
तो उन्होंने, क्योंकि वीकेंड का वार में सलमान भाई को लगा कि इतनी गंदगी घर में फैली हुई है, उन्हें गुस्सा आया, खुद जाके उन्होंने घर की सफाई की, इवन बाथरूम तक साफ किया। अब एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें हिमांशी ये कहती हुई दिखाई दे रही हैं क्योंकि उनको पैसे मिलते हैं तो ये तो वो करते हैं, तो इसमें कोई अलग चीज़ नहीं है, वो ड्रामा है।
आ, क्या नाम बताया आपने इनका?
हिमांशी।
हिमांशी खुराना ने अगर ये बात बोली है तो जिसकी इतनी और जितनी भी घोर निंदा मैं करूं उतना कम है। बहुत ही घटिया और बहुत ही ओछी हरकत है ये। Just a cheap publicity stunt. Salman Khan साहब बहुत बड़े सुपरस्टार हैं, आपको अंदाज़ा नहीं है शायद कि वो कितने अच्छे इंसान भी हैं। तो आपने बहुत ही घटिया बात बोल दी, क्योंकि uh, उसके पीछे रीज़न आपको ही बेहतर पता होगा। बट यार वो एक इंसान आकर के आपको आ, मतलब वो मोटिवेटर हैं, कितना यूथ और कितने लोग उनको फॉलो करते हैं, हर उम्र का इंसान उनसे इतना प्यार करता है, चाहे बच्चा हो चाहे बूढ़ा हो। वो इतनी बड़ी उन्होंने चीज़ करी है ये दिखाने के लिए, ये समझाने के लिए कि आप अगर इस घर में ऐसे रह रहे हो, बिग बॉस के घर में, तो आप अपने घर में कैसे रहते होगे। तो सफाई अभियान जो है ना मोदी जी ने शुरू किया है, उसको भी कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट किया उन्होंने, और कितनी खूबसूरत चीज़ का बयान किया उन्होंने, अपने जेस्चर था। हाँ, तो उसके ऊपर जस्ट कि मुझे थोड़े से व्यूज़ आ जाएं, थोड़ी मेरी पब्लिसिटी हो जाए, और आज देखिए वो हो गई उसमें कामयाब, क्योंकि हम और आप बैठे उसके बारे में बात कर रहे हैं। सो मुझे लगता है उनको ज़्यादा कामयाब नहीं होने देते हैं। और Himanshi Khurana, very bad, very cheap publicity stunt. Please do not use किसी भी सुपरस्टार का नाम अपनी किसी भी घटिया पब्लिसिटी के लिए। Thank you very much, take care.
सो अब बात करते हैं आपके फेवरेट शुक्ला जी की।
मज़ा आ रहा है खाने खाने में मज़ा आ रहा है, बहुत सी चीज़ें आ रही हैं अभी जी, बोल दे।
खाना लजीज है, तो शुक्ला जी की बात करते हैं जो अंदर हैं, बाहर वाले तो आप धमाल मचा ही रहे हैं। सिद्धार्थ शुक्ला और सना की बात, शहनाज की, सिद्धनाज के नाम से वायरल हो रही हैं चीज़ें, लोग उनकी जो जोड़ी है, उनके जो क्यूट मोमेंट्स हैं उसको देखने के लिए तड़प रहे हैं और मतलब लगातार वायरल हो रही हैं चीज़ें, ट्वीट्स हो रहे हैं उस पर। लेकिन घर के अंदर देख रहा हूँ कि कुछ इक्वेशन जो हैं वो अलग हुए हैं, मतलब लोग चाहते नहीं हैं कि वो दोनों एक रहें। और कहीं ना कहीं जैसे हाल फिलहाल में देखा कि सना भी थोड़ी सी उसको लगता है जब वो दूसरों के साथ टाइम देते हैं शुक्ला जी हमारे, चाहे वो माहिरा के साथ हो, खास माहिरा की बात करें क्योंकि उन दोनों का जब इक्वेशन वो देखती है ना सना, तो थोड़ी सी परेशान हो जाती है। तो आप क्या कहना चाहेंगे? इवन थप्पड़ उप्पड़ भी मार दिया प्यार से।
My darling, आ, क्या होता है कि दो प्यार करने वालों को जब जब दुनिया तड़पाएगी मोहब्बत बढ़ती जाएगी। <laughs> ये गाना आपने सुना होगा। तो आ, क्या है कि अब वो दोनों एक दूसरे को प्यार करते हैं और उसमें सच्चाई है, ठीक है। वो एज ए दोस्त प्यार करते हैं, जैसे भी वो उनके दोनों के दिल जानते होंगे, हम लोग इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते, मतलब एक अंदाज़ा लगा सकते हैं बट श्योर शॉट नहीं बोल सकते कि क्या है। बट क्योंकि वो घर में बहुत पॉपुलर कपल हो गए हैं और जो घर के अंदर लोग हैं वो सब बड़े खाग हैं और सब टीवी इंडस्ट्री के लोग हैं, इस इंडस्ट्री के लोग हैं और बिग बॉस के बारह सीज़न देख के घोल के पी चुके हुए लोग हैं, तो इनको पता है कि अभी ये जो कपल है ये सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर रहा होगा बाहर। So they are trying best, their best कि वो किस तरह से इन दोनों को अलग कर दें तो इनकी पॉपुलैरिटी कम हो जाएगी और ये शो में ज़्यादा दिखना कम हो जाएंगे, तो हमारा भी थोड़ा थोड़ा नज़र आएगा बिग बॉस टेढ़ा यानी कि तेरह में। तो सिर्फ यही रीज़न है, आउट ऑफ जेलेसी लोग कर रहे हैं, अदरवाइज़ हिंदुस्तान स्वीकार चुका है और पूरी दुनिया स्वीकार चुकी है सिद्धार्थ के इस प्यार को। और मैं बहुत खुश हूँ और मैं चाहता हूँ कि शुक्ला जो है वो घर बसा लें और स्वयंवर करके निकलें अंदर से, और दूसरा शुक्ला भी यहाँ तैयार बैठा है।
किसके लिए?
किसके लिए? क्योंकि मैं करना चाहता हूँ दिन रात दिन रात किसी की आरती।
मतलब भाई काफी कुछ बोल दिया आपने।
<laughs> नहीं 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 नहीं
मतलब आरती के लिए स्पेशल जगह है लगता है आपकी जगह।
यार, बहुत प्यारी लगती है मुझे, बहुत मैच्योर, बहुत समझदार। और जब से मुझे इस बात का पता चला ना कि उनकी ज़िंदगी लखनऊ में बीती है, आप समझ रहे हैं, क्योंकि born and brought up in Lucknow, तो हम मिले क्यों नहीं कभी।
हम्म।
मुझे इस बात का अफसोस है कि लखनऊ में क्यों नहीं कभी टकराए, हज़रतगंज में क्यों नहीं कभी टकराए, लखनऊ के किसी गली मोहल्ले में, किसी बाज़ार में आ, कहीं क्यों नहीं टकराए हम, कोई ऐसे मोमेंट क्यों नहीं आया, किसी शादी में क्यों नहीं मिल गए। तो बहुत ही समझदार लगती हैं वो लड़की, मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ, बहुत ही सीरियसली बोल रहा हूँ कि आरती मुझे बहुत पसंद है और बहुत अच्छी लड़की लगती हैं वो। और जिस तरह की उनकी इमेज निकल के आई है ना कि सबको साथ में लेके चलने वाली इमेज, वो बेस्ट क्वालिटी है। तो ऐसी लड़की जब इस घर को संभाल के रख सकती है तो किसी के घर को संभाल के रख लेगी, ये आप समझ सकते हैं।
और एक और अच्छी बात यह है कि पंडित जी आए थे, ज्योतिष जो अंदर गए थे, उन्होंने बोला कि अब आरती का जो है relationship status, thank you so much, वो बहुत जल्द बदलने वाला है।
अच्छा, okay,
तो भाई
क्या बात कर रहे हैं आप? ऐसा बोला ज्योतिषी ने? ऐसा बोला ज्योतिषी ने बोला? ओ my God, कहीं वो मैं तो नहीं, कहीं वो मैं तो नहीं। और इसी बात पे देखिए कबाब भी आ चुके हैं। भैया ये तो मतलब आपने एक ऐसी बात कह दी। अच्छा बोला उन्होंने जोशी ने।
हाँ, ज्योतिषी ने बोला कि मार्च के बाद बहुत सारी चीजें बदलने वाली हैं।
यार क्या लिखा है इन लकीरों में, कभी कभी मैं सोचता हूँ, कभी कभी मैं सोचता हूँ कि क्या लिखा है इन लकीरों में।
Apart from all jokes and मस्ती, बहुत प्यारी लड़की है आरती जो है ना, बहुत अच्छी लड़की, बहुत समझदार है। जिस किसी से भी शादी करेंगी वो बहुत लकी होगा, जिस किसी के भी जीवन में जाएंगी, घर में जाएंगी, वो घर वाले बहुत लकी होंगे। जो उनकी इमेज निकल के आई है मेरे सामने, फैंटाबुलस। या
तो इतनी मज़ेदार बातें चल रही हैं, अभी दबंग थ्री में देखा, आगे और क्या फ्यूचर प्लान्स हैं, फ्यूचर प्रोजेक्ट्स क्या हैं, जानना चाहते हैं लोग।
या मेरे हाँ, अरे बहुत सारे हैं यार, माशाल्लाह, टचवुड, भगवान की कृपा है, ईश्वर का बहुत आशीर्वाद है, करम है, मेहरबानी है कि बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स कर रहा हूँ।
हम्म
और मैंने थोड़ा डिसाइड किया है कि थोड़ा अनाउंसमेंट कम करता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसी फीलिंग आई, मैं बहुत ज़्यादा बिलीव नहीं करता हूँ, नज़र लग जाती है। तो थोड़ा सा इस बार वेट करते हैं। कुछ अच्छी वेब सीरीज़ हैं, कुछ अच्छी बड़ी फिल्में हैं, कुछ अच्छे शोज़ हैं, जिसमें मैं हर इंटरव्यू में मैंने बोला है कि मैं अपने जितने भी चाहने वाले हैं, जो मेरे अजीज़ हैं, जो मेरे काम को पसंद करते हैं, जो मेरे फैंस हैं, उनसे प्रॉमिस किया मैंने कि ट्वेंटी ट्वेंटी में बहुत ज़्यादा नज़र आएंगे santosh shukla, मेक श्योर। या
और आ, सुनने में आया है, मतलब उड़ती हुई खबरें आई कि भाई के साथ फिर स्क्रीन स्पेस शेयर करते हुए दिखाई दे सकते।
आ, ज़रूर, क्यों नहीं यार, सलमान भाई के साथ तो मतलब ये तो किसी से अगर आप बोलेंगे तो उसकी जो मतलब बत्तीसी ऐसा हाथ में निकल आएगी, <laughs> धो के साफ करके फिर लगा लेगा। तो <laughs> तो वो आ, बड़ी खुशी की बात होगी कि बातें चल रही हैं, कुछ कुछ कॉन्क्रीट होना चाहिए, कुछ मज़ा आना चाहिए, वैसा हो तो जय हो के जैसा होना चाहिए, ऐसा कुछ जैसा जय हो में था, और उससे थोड़ा ऊपर होगा एक पैसा तो फिर तो करियर बनने वाली बात हो जाएगी। सो, बढ़िया है, कुछ भी करेंगे तो अच्छा करेंगे और ज़रूर करेंगे सलमान भाई के साथ। जब भी कुछ ऐसा लगे कुछ बहुत अच्छा आ रहा है तो करेंगे, क्यों नहीं करेंगे।
और आपके जो टीवी के फैंस थे, जो ऑडियंस थी जो आपको चाहती थी, क्योंकि आपने इतने अच्छे अच्छे शोज़ किए हैं टीवी पे, आप इतने साल तक छाए रहे, तो टीवी पे क्या वापसी कर सकते?
करेक्ट है। आ, मैं टेलीविज़न, देखो मैं हमेशा बोलता हूँ टेलीविज़न की मैं बहुत इज्जत करता हूँ, क्योंकि मैं टीवी से ही निकल के फिल्मों में गया हूँ, करेक्ट है। तो टेलीविज़न में आ, जिस तरह के शोज़ अभी जो मैं देख रहा हूँ वो बहुत, मतलब I am sorry to से, बड़े मोनोटोनस से लग रहे हैं मुझे। माइथो है तो एक ही किस्म का चलता जा रहा है, आ, कोई फैंटेसी है तो एक ही किस्म का, फैमिली ड्रामा है तो एक ही किस्म का। मैं चाहता हूँ कि कुछ एक ऐसा शो हो जो मुझे एक एज एन एक्टर बड़ा सेटिस्फैक्शन दे दे और कुछ एक अलग पहचान बन जाए, और वो शो ऐसा हो जिसका इंतज़ार कर रही है जनता।
जो घरों में बैठ के टेलीविज़न देखते हैं, ऐसा शो जिसका इंतज़ार कर रही है वो उनको वो टॉनिक नहीं मिल रहा है, तो वैसे शो के साथ टेलीविज़न में वापसी करना चाहता हूँ। अगर वैसा होगा तो ज़रूर करूँगा टेलीविज़न, ज़रूर करूँगा।
उन जो दर्शक हैं, जो आपके फैंस हैं <laughs> वो दिख रहे हैं सामने, जो देख रहे हैं।
कहाँ है? अच्छा, अरे हाँ, ऑफकोर्स, अरे आप लोग तो हैं ही हैं, आप लोग हैं तो हम हैं, वरना हमारी कोई औकात नहीं है। मैं ये हमेशा बोलता हूँ कि जनता है तो हम हैं, वरना हमारी तो कोई बिसात ही नहीं है दोस्त। तो वो हाँ, ऑफ कोर्स जनता ही हमको बनाती है और वही हमको गिराती है और वही आ, सब सारी चीज़ें हैं। और आप लोग हैं, मीडिया वाले हैं, आप लोग हैं, आप लोग हमको इतना प्यार देते हैं, हमें इतना प्रमोट करते हैं, हमारे बारे में बात करते रहते हैं, अच्छी बुरी सब भी। इम्पॉर्टेंट क्या है, बात होनी, वो चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो।
नहीं, आप डिज़र्व करते हैं और हम तो उम्मीद करेंगे, जैसा आप कह रहे हैं कि जो दर्शक हैं, जो फैंस हैं, वो हमेशा आपको इसी तरीके से प्यार देते रहें और आप हम लोग को हमेशा जो आपका एक दबंग अंदाज़ है उसी तरीके से आप अपने अंदाज से ही एंटरटेन करते रहें।
हाँ जी बिल्कुल। अरे वो अंदाज वैसे ही रहेगा, वो अंदाज वैसे ही रहेगा दोस्त, वो तो बिल्कुल। और बाकी ठीक है, संघर्ष है जीवन में, संघर्ष पथ पे जो भी मिला ये भी सही वो भी सही, परवाह नहीं करते हैं। गुमराह तो वो है जो घर से निकला ही नहीं। राइट।
तो भाई सिडनाज जो है एक जोड़ी है जो इतना छाई हुई है, दूसरी तरफ एक और जोड़ी है जो रियल लाइफ कपल भी थे, विशाल और मधुरिमा के। उनकी जोड़ी का जो उनके बीच की जो केमिस्ट्री है समझ नहीं आती, कभी लड़ाई कभी प्यार, कभी फिर लड़ाई कभी प्यार, और अब तो एक दूसरे के ऊपर मतलब इतना ज़्यादा गुस्सा और ये सब दिखाई दे रहा है। मधुरिमा ने तो चप्पल उप्पल भी फेंक दी, ऐसा देखा।
<laughs>
क्या बोलेंगे?
विशाल को मैं जानता हूँ, हमने काफ़ी पहले एक शो किया था। Very good boy, very good boy, बहुत अच्छा लड़का है, बहुत संस्कारों वाला है। और यार समझ सकते हो शो में जा कर के थोड़ा बहुत कभी कभी हो जाता है, फिर भी उसने कभी कोई ऐसी लिमिट क्रॉस नहीं करी है शो में। Is a very good boy, good actor, is doing good for himself. और बाकी इनकी फ़ाइट के बारे में बहुत ज़्यादा मेरे को लगता नहीं मुझे कुछ कमेंट करना चाहिए, मुझे इतनी इंटरेस्टिंग लगी नहीं वो फाइट, सच बोल रहा हूँ मैं आपको। और कभी कभी थोड़ी सी फेक लगती है मधुरिमा की फाइट, जस्ट फॉर the उनको, because because actress है तो उनको दिख जाता है अच्छा ये कैमरा आया मेरे मुँह पे, और वहीं पे वो दे देती हैं, सो that नज़र आ जाए थोड़ा बहुत, which is not right. And audience बहुत स्मार्ट है, क्या उसको पसंद आ रहा है क्या नहीं। तो अगर कोई नहीं पसंद आता है तो समझ में आ जाता है वो।
संतोष भाई, जैसा कि आपने बताया कि बिग बॉस के घर के अंदर मतलब उस सिचुएशन में रहना वो अपने आप में बड़ा ही अलग माहौल होता है, खुद आप रहे हैं तो जैसा कि लोग बोलते हैं कि सिद्धार्थ शुक्ला इतने एग्रेसिव हो जाते हैं, ये सब होता है, आपको कितना लगता है कि मतलब रियल कितना है और कैसे उसको कंट्रोल किया जा सकता है? क्योंकि सलमान भाई जब भी आते हैं उनको समझाते हैं कि आप अपना जो एक होता है, एक एंगर होता है, एक टेम्पर होता है, आप उसको मत खोइए, है ना। उसको कई बार समझाया लेकिन
नहीं नहीं बिल्कुल, देखो सलमान भाई तो आपके बेटरमेंट के लिए ही समझाते हैं जो चीज़ें समझाते हैं, लेकिन क्या हो जाता है कि वो शो बहुत अलग शो है, आप पूरी दुनिया से कट चुके होते हैं और इतने महीनों आप अंदर होते हैं बिना किसी कांटेक्ट के बाहर, राइट। सो कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें दिमाग को परेशान कर रही होती हैं और after all you are a human being यार, तो कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा, जब आपको कोई बहुत पोक कर देता है, हद से ज़्यादा पोक कर देता है, तो आपकी आवाज़ निकलती है, फिर आप थोड़ा लाउड भी हो जाते हैं, थोड़ा बदतमीज़ भी हो जाते हैं। बट फिर भी मैं बोलूँगा कि आ, मैं कोई साइड नहीं ले रहा हूँ सिद्धार्थ का, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ एक गरिमा जो है वो मेंटेन रखता है और उसकी लड़ाई में वो जिस तरह के लॉजिक देता है वो मैं ही नहीं, हमारी जो जनता है, जनार्दन है, जो ऑडियंस है, वो बहुत अच्छे से सेटिस्फाई हो जाती है। उसको समझ में आ जाता है by the end of the episode कि शुक्ला जी अपनी बात कह गए, प्रूफ कर गए और मनवा गए।
और क्योंकि आप जनता की बात कर रहे हैं तो जनता तो ये भी चाहती कि आप एक बार अंदर जाएं घर के, क्योंकि आपने <laughs> हाँ बिग बॉस के हाउस के अंदर <laughs> हो सके तो भाई के साथ स्टेज भी शेयर करें और अपने ओपिनियंस दें, क्योंकि इतने स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस आप दे रहे हैं तो वहां जाएंगे तो कुछ और चीज़ें निकल के आएंगी।
कहाँ अंदर जाए, किसके अंदर? अच्छा <laughs> अरे भैया डरा देते हैं। अच्छा तो ये किसकी मांग है?
ये जनता की मांग है।
तो मांग भर दो यार।
<laughs>
<laughs>
कब ये मांग भरी हुई दिखाई देगी?
आ, खून से <laughs> मेरी जान है, रोशन करेंगे, राकेश रोशन का नाम। <laughs>
कब जाने वाले हैं आप?
आ, यार मैं ज़रूर कुछ अगर एक कोई एक ऐसा समय आया और एक ऐसा रहा माहौल कि कभी मैं भी उस वक्त अवेलेबल हूँ और भाईजान के साथ, तो always it's a pleasure to share any screen, whether it's a big और it's a small. So I am really looking forward. बात करता हूँ, लगाता हूँ फ़ोन, घुमाता हूँ एक कलर्स और एंडमॉल को कि क्योंकि जनता की मांग है तो चलो इसको भर देते हैं। <laughs> तो अगर होता है तो पॉसिबल तो इसी सीज़न में, क्योंकि सीज़न अच्छा भी जा रहा है और एक शुक्ला जब अंदर पहुंचेगा दूसरे शुक्ला के सामने तो वो जो मंजर है वो देखने वाला होगा। वल्लाह हबीबी।
<laughs> जब एक शुक्ला, ये जो बाहर का अपना शुक्ला है, अंदर वाले सिद्धार्थ शुक्ला से मिलेगा तो क्या बोलेगा?
मैं उसको क्या बोलूँगा यार, ये तो भाई कभी कुछ ऐसा सोचा नहीं मैंने, लेकिन ये है कि शायद कुछ बोलने से बेहतर मैं समझूंगा उसको एक जादू की झप्पी देना, जिसकी उसको बहुत सख्त ज़रूरत है, और उसको एक कस के हक करूँगा which he really truly deserve. और वो एक सच्चा इंसान है, अकेला खेल रहा है, सबकी बोलती बंद कर रहा है, and I am proud, this Shukla is proud of that Shukla, यानी कि सिद्धार्थ शुक्ला। तो मैं बहुत प्राउड फील करता हूँ कि चलो कहीं ना कहीं खुशी होती है ना आशीष, है ना, मतलब हम कोई ऐसा जाति और भेदभाव वैसा तो दिमाग में कभी रहा ही नहीं, और बट ये कहीं ना कहीं खुशी होती है, हाँ भाई अच्छा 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 ओके, तो अच्छा कर रहा है तो वो है। तो मुझे लगता है मैं कुछ भी नहीं बोलना चाहूँगा उसको, मेरी आंखें शायद बहुत कुछ बोल देंगी जब मैं सिद्धार्थ शुक्ला से मिलूँगा, बट ऑफ कोर्स जा करके उसको एक टाइट हक दूंगा कि मेरे भाई तो ऐसे ही डटा रहे और एक भाई बाहर बैठा हुआ है तेरे लिए, तो आ, उसके बाद हम लोग कुछ धमाल करते हैं, राइट।
आप जब सिद्धार्थ का नाम भी लेते हैं तो आंखों में आपकी वो वो ट्विंकलिंग दिखाई देती है, चमक दिखाई देती है।
अरे यार वो अच्छा इंसान है वो, मैं इस शो में उसको देख करके जान गया, समझ में आ गया। और आजकल क्या होता है, इंसान बहुत कम नज़र आ रहे हैं, सब इतनी मेटेरियलिस्टिक दुनिया हो गई है, इतने गंदे ओछे नकाब लेकर के लोग टहल रहे हैं कि इंसान बहुत कम नज़र आते हैं।
तो प्रोफेशनल लाइफ पे तो काफ़ी बातें हुई, अभी पर्सनल लाइफ के बारे में बात
पर्सनल करी ना हमने, हिमांशी और जिनका नाम लिया आपने, सना, सिद्धार्थ शुक्ला, सबकी पर्सनल लाइफ के बारे में भी डिस्कस कर लिया, हो तो गया।
नहीं, लेकिन आपके जो फैंस हैं वो तो संतोष शुक्ला के पर्सनल लाइफ के बारे में जानना चाहेंगे ना, कब वो शहनाई बजेगी, कब मतलब वेडिंग कार्ड हमें मिलेगा, कब वो दिन आएगा?
मेरी क्या नहीं, क्या बात कर रहे हो? ओ <laughs> देखो यार, ये मतलब दाढ़ी वाला आदमी शर्माता हुआ थोड़ा अजीब लगेगा, <laughs> लेकिन शर्म तो आती है, इसमें क्या करूं, है ना। आ, इसका बड़ा सिंपल सा जवाब है, आ, थोड़ा घुमा देता हूँ, ट्विस्ट कर देता हूँ कि आ, जब सलमान भाई शादी करेंगे तो santosh shukla भी शादी कर लेगा। जय हो।
क्या बात है भाई, हम तो इंतज़ार करेंगे कि बहुत जल्द वो तारीख आए और हम तो बैंड बाजे के साथ वो बाराती बन के जाएंगे।
Yes, right brother, of course of course, आप इनवाइटेड होंगे और आप सब इनवाइटेड होंगे, ऐसे ही थोड़ी ना होगी।
जी।
शादी santosh shukla की है, कोई मजाक नहीं है, समझ रहे हो?
<laughs> तो इसी के साथ हम जो dinner date with star हैं, one and only Santosh Shukla, उनके साथ यहाँ पर बहुत ही ये जो खुशनुमा यादें हैं, खुशनुमा बातचीत के साथ इसको एंड करेंगे।
Love you मेरे भाई।
और और कुछ टेस्ट करिए।
बहुत टेस्टी आ गई ये चीज़ें अभी देखिए, और भी कुछ आ गया है, तो आइए स्टार्ट करते हैं।
जी
अब हम लोग अब बातचीत का सिलसिला यहीं पे ख़त्म करते हैं।
जी।
<laughs> अब थोड़ा सा पेट पूजा कर लेते हैं, पेट पूजा। Love you. आओ कभी कभी आओ इस रेस्टोरेंट में आओ, कॉलोनियल पहले टाउन में आओ, काला घोड़ा में आओ, तुम भी अच्छी अच्छी चीज़ें खाओ और बॉडी बनाओ। Okay, thank you, love you, जय हो।